अगर आप अपनी औरत के अंदर घुसाते हैं और आपकी औरत चिलाती नहीं तो आप ना मर्द हैं नपुनसक हैं हिजडे हैं आप अपनी औरत का पानी जाड़ कर उसे कभी जिन्दगी में बिस्तर में संतुष्ट नहीं कर पाओगे क्योंकि आपका लिंग छोटा है पतला है तेड़ा है कबजोर है अगर आप अपनी औरत के अंदर घुसाने पर उसकी चीख आह उख की आवाजे निकलना ना सुरू हो जाए तो आप अपनी औरत को कभी भी बिस्तर में संतुष्ट कर पाओगे ही नहीं आजकल की औरते अपने पती को ठुकवा तो लेती हैं लेकिन संतुष्ट नहीं होती इसी के नाते औरते गए मर्द को देखती हैं तो उनसे ठुकवाना सुरू कर देती हैं अगर आपका भी लिंग छोटा है पतला है तेड़ा है कमजोर है बीबी के अंदर घुसाने पर बह उनसे चार इंच मोटा करिए ताकि अवरत के अंदर घुसाएं तो जल्दी घुसे नहीं और मुह के अंदर ही जाते ही आपकी ऑरत चिलाने लगे इसके लिए आपको सिर्फ एक चीज आपको लेनी है आपको लेनी है दोस्तों सरसों आप सरसों को ध्यान से देख लिजीए आपको सरसो को लेना है और इसे सिर्फ कच्चा पीसना है आपको इसे इसमें अच्छी तरीके से कच्चा ही हलका हलका पीस ले और इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल कर फिर दोबारा बिलकुल बारीक इसे पीस ले पीसने के बाद इसमें हलका सा आपको बिल्कुल हलका सा आपको थोड़ा सा सरसो का तेल मिला करके इसे आपको रख लेना है किसी काच के जार में इसमें से थोड़ा सा निकालें और रात को सोते संगाएं अपने लिंग पर लगा करके अच्छी तरीके से लिंग के अगल बगल और लिंग पर अच्छी तरीके से मसाज करें लगभग 10 मिनट तक लगातार मसाज करते रहें सिर्फ 10 दिनों तक इसका इस्तमाल कर लीजिए आपका लिंग बिलकुल घोड़े की तरह लंबा मोटा कड़क सुडॉल हो जाएगा आप अपनी औरत के अंदर घुसाओगे तो आपकी औरत को बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आप उसके लिए पूरी तरीके से खुसियां ही खुसियां ला देंगे अपनी औरत का पूरा पानी जार कर ही संतुष्ट करिए क्योंकि अगर आपकी औरत गैर मर्द से ठुकवाने लगेगी तो आप उसका कुछ भी नहीं कर पाएंगे आप अपने हथियार को मोटा लंबा करके खुद भी मज़ा लीजिए और अपनी औरत को भी मज़ा दीजिए यही है दोस्तो सरसो की पावर आपकी लिंग को मोटा लंबा कड़क सुदॉल करके ज्यादा से ज्यादा टाइमिंग बढ़ाने वाला जोस इस दवाई में है वीडियो पसंद आई तो लाइक करें सेयर करें बाई बाई फ्रेंड